आत्मा नमस्ते, मैं गॉड्स लाव हेलिंग चैनल, डॉक्टर शेरिल डाबी हूँ DNA एक्टिवेशन क्या होता है? जिस तरह हम अमारे मोबाइल फोन को अपग्रेड करते हैं, उसका सॉफ्टवेर अपग्रेड करते हैं उसी तरह से DNA एक्टिवेशन से हमारा सॉफ्टवेर अपग्रेड होता है उससे क्या फाइदे होते हैं? हमारी लाइफ में कई-कई बार बहुत जादा मुश्किले आती हैं कभी ऐसी मुश्किले होती हैं जिससे हम कभी निकल ही न पाएं ऐसा हमें लगता है और कई-कई लोगों को disability भी होती है किसी का हाथ नहीं है, किसी का पैर नहीं है तो ये मुश्किलें तो ठीक नहीं हो सकती मगर फिर भी ये लोग दुनिया में इतने बड़े-बड़े कारनामें कर जाते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि उनके हाथ पैर वापस आते हैं बट हाथ पैर ना होने के बावजूद कठिनाया होने के बावजूद problems होने के बावजूद disability होने के बावजूद भी वो successful होते हैं वो दुनिया में अपना नाम करते हैं और बड़े-बड़े कारनामें कर जाते हैं तो ये चीज़े हैं benefits of DNA activation भगवान की दया से हम इतनी बीशन परिस्थिति में नहीं है जो भी हमारी परिस्थितियां है difficult परिस्थितियां है problems है उनसे हम बहुत ही आसानी से लड़ पाएंगे हम अपना limitless माने हम अनन्त जीवन अपना पाएंगे DNA activation के द्वारा DNA activation के द्वारा हमारा mind ताकतवर हो जाता है हमारा attitude ताकतवर हो जाता है हमारा दिखने का नजर्यां बदल जाता है हमें कटनाईयां छोटी लगने लगती है हम उसके सामने काफी बड़े हो जाते हैं तो ये बगवान की दया है ये DNA activation है जब हम बगवान से मांगते हैं हमें ताकत दीजिए तो ऐसे कई-कई परिस्थितियों में या कई-कई बार automatically ही हमारा DNA एक्टिवेट हो जाता है पर हम इंतजार नहीं कर सकते कि कब हमारा DNA एक्टिवेट हो जाए हमें नहीं पता एक साल दो साल छे मैने हमें नहीं पता तो हम यहाँ पर God's love healing में जो DNA एक्टिवेट करते हैं उसमें आप खुद ही अपना DNA activation करवा सकते हैं ये DNA activation हम God frequency से परमात्मा की उर्जा से परमात्मा के प्यार से करते हैं तो एन्रोल करने के लिए क्रिपया दिये गए नमबर पर WhatsApp करें थैंक यू